आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की फोटो कीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ The Maximum Temperature on 10 Days of June 2002 in Delhi Delhi is given below Date हमार पास है Temperature और Draw Temperature Time Graph for the above data तो अब क्या करेंगे सबसे पहले हम Temperature को लिखेंगे Y-axis पर और जो हमारे पास में Date है उसे लिखेंगे X-axis पर क्योंकि हमें Temperature Time Graph बनाना है तो अब क्या करेंगे सबसे पहले Y-axis और X-axis बनाएंगे तो यह हो गई हमारी Y-axis और यह हो गई हमारी X-axis इस तरीके समने Y-axis और X-axis बना दी अब यहाँ पर हम लिख देंगे X-axis और उपर लिख देंगे Y-axis अब हमें कहा तक कि Date के लिए Graph बनाना है 10 तक तो हम यहाँ पर 10 तक लिख देते हैं तो यह हो गई हमारा 1 ऐसी पूरा 10 तक लिख देते हैं अब हमने यह देज लिख दिया X-axis पर अब क्या करेंगे अब हम टेंपरेचर लिखेंगे तो टेंपरेचर हम क्या करते हैं 38 हमारा सबसे कम टेंपरेचर है तो 38 से स्टार्ट कर देते हैं लिखना तो यहां हमने लिख दिया 38, ऐसे हम पूरा आगे तब लिख देते हैं। अब day 1 पर हम maximum temperature देख लेते हैं, पहले हमने y axis पर temperature बना दिया, जो degree centigrade में, तो हमने यहां पर लिख दिया temperature in degree centigrade, अब हमें पतर day 1 में maximum temperature कितना था, 40.5, तो वो कहां आएगा, day 1 में, यह 40 से 41 की बीच में, जो हमारे पास midpoint होगा, वहाँ आएगा, तो यह day 1 का temperature होगे हमारे पास में, अब day 2 में देख लेते हैं कितना था, day 2 में 41 था, तो वो यहां पर आएगा, ऐसी हम सारे point बना देते हैं, अभी हमने सारे, अब हम क्या करेंगे, अब इस वाले point को इस से मिलाएंगे, तो यह second वाले point को third से मिला देते हैं, फिर अब third से fourth को मिला दे, अब fourth से fifth को मिला देंगे, ऐसी हम सारे points मिला दे, तो इस तरीके से हमारा graph पूरा complete होगे, और यह temperature इधर y axis पर और days हमारी x axis पर, अब इसकी unit लिख देते हैं, तो x axis पर इसकी unit है, one unit equals to one day, यह हमारी x axis की unit हो गई, और y axis की unit है हमारी, one unit equals to one degree centigrade temperature, तो इस तरीके से हमने यह unit लिख लिए और graph भी हमारा बन गया, Classics to 12 से लेके need IIT जेही means और advance के लेवल तक, 10 million से जादा students का भरोसा, आज ही डाउनलोड करे doubtnet आप यह WhatsApp कीजिए अपने doubts 8444 चार्स पर,